आप सभी दर्शकों का आज के कार्यक्रम में स्वागत है। आप किसी चालक की प्रतिरोधकता से अवगत हैं, पर क्या आपने कभी सोचा है कि किसी चालक की प्रतिरोधकता किन किन कारकों पर निर्भर करती होगी? आप शायद जानते होंगे कि प्रयोगशाला में उपयोग होने वाले तार आबद्ध मानक प्रतिरोध निक्रोम, कॉन्स्टेंटन अथवा मैंगनीन के होते हैं, पर क्या आप जानते हैं कि इनके उपयोग की क्या प्रासंगिकता है? प्रतिरोधों का संयोजन किस प्रकार किया जाता है? विद्युत धारा को लंबी दूरी के संचरण में हमेशा उच्च वोल्ट ताप पर ही क्यों संचारित किया जाता है? इसके क्या लाभ हैं? विद्युत ऊर्जा का खर्च किस इकाई में मापते हैं? आज के कार्यक्रम में हम इन सब बातों की चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम यह समझते हैं कि क्या किसी चालक की प्रतिरोधकता ताप पर निर्भर करती है? यदि निर्भर करती है तो कैसे? किसी चालक का ताप सीमित ताप परिसर में बढ़ाने से इसकी प्रतिरोधकता ताप के साथ रेखीय रूप से बढ़ जाती है, जिसको इस प्रकार से व्यक्त किया जाता है। रो टी बराबर rho zero one plus alpha T minus T zero. यहाँ रो टी तथा रो जीरो क्रमशः ताप टी तथा टी जीरो पर चालक की प्रतिरोधकता है। यहाँ अल्फा प्रतिरोधकता ताप गुणांक है, जिसकी इकाई ताप की घात माइनस वन होती है। धात्विक चालकों के लिए प्रतिरोधकता ताप गुणांक सदैव धनात्मक होता है। अभी हम प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता को समझते हैं। रो बराबर वन अपॉन सिग्मा बराबर एम अपॉन एन ई का टाउ। यहाँ सिग्मा पदार्थ की चालकता है, एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, टाउ संघट्यों का औसत समय है। इस संबंध से प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता को समझ सकते हैं। चालकों का ताप बढ़ाने से इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या में कोई विशेष परिवर्तन नहीं होता, परंतु ताप के बढ़ने से इलेक्ट्रॉनों के आपस में संघट्ट का औसत समय कम हो जाता है, जिससे इनकी प्रतिरोधकता व्युत्क्रम नियमानुसार बढ़ जाती है। ताप टी के फलन के रूप में तांबे की प्रतिरोधकता रो टी।
ये रेखीय रूप से बढ़ती है। चालकों की प्रतिरोधकता का ताप के साथ समानुपातिक संबंध होता है, अर्थात ताप बढ़ाने से चालकों की प्रतिरोधकता बढ़ जाती है तथा घटाने से कम हो जाती है। चित्र में तांबे के लिए प्रतिरोधकता का परम ताप के साथ समानुपातिक परिवर्तन प्रदर्शित किया गया है। परम ताप टी तथा प्रतिरोधकता रो टी के बीच ग्राफ एक सरल रेखा होती है, परंतु ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से बहुत कम तापों पर ग्राफ एक सरल रेखा से काफ़ी विचलित हो जाता है। किसी सीमित ताप परिसर में ग्राफ करीब करीब एक सरल रेखा होती है। कुछ पदार्थ जैसे कि निक्रोम, यह एक मिश्र धातु है जो निकेल, लोहा तथा क्रोमियम से बनाई जाती है, बहुत दुर्बल ताप निर्भरता प्रदर्शित करता है। मैंगनीन तथा कॉन्स्टेंटन में भी इसी प्रकार के गुण होते हैं। मानक प्रतिरोध कुंडलियों को बनाने में मिश्र धातुओं का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि इनके प्रतिरोध की ताप निर्भरता बहुत कम है, इसलिए ये पदार्थ तार आबद्ध मानक प्रतिरोधों के निर्माण में उपयोग किए जाते हैं। प्रतिरोध बॉक्स के अंदर की कुंडलियां इन्हीं पदार्थ के तारों से बनाई जाती हैं। विभवमापी तथा मीटर सेतु में उपयोग होने वाले तार भी इन्हीं पदार्थों से बनाए जाते हैं। अभी तक चर्चा किए गए विषय पर आधारित हम अब एक प्रश्न को हल करने का प्रयास करेंगे। प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी के प्लेटिनम के तार का प्रतिरोध हिमांक पर 5 ओम तथा भाप बिंदु पर 5.23 ओम है। जब तापमापी को किसी तप्त ऊष्मक में प्रविष्ट कराया जाता है तो प्लेटिनम के तार का प्रतिरोध 5.795 ओम हो जाता है। ऊष्मक का ताप परिकलित कीजिए। जीरो ताप पर प्रतिरोध 5 ओम है, 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर प्रतिरोध 5.23 ओम है तथा टी ताप पर प्रतिरोध 5.795 ओम है। अब हम एक फॉर्मूला यूज़ करेंगे, आर टी बराबर R zero one plus alpha T minus zero. इस समीकरण से हमें ये नया समीकरण प्राप्त होगा, R T minus R zero बराबर आर जीरो अल्फा टी। इसी प्रकार 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर प्रतिरोध लिखा जा सकता है आर हंड्रेड बराबर R zero one plus hundred alpha. तो यहाँ से एक नया समीकरण दो प्राप्त होगा, R hundred minus R zero बराबर आर जीरो हंड्रेड अल्फा। समीकरण एक तथा दो से प्राप्त किया जा सकता है T बराबर R T minus R zero भागित R hundred minus R zero into hundred. R T का value five point seven nine five ohm, R zero का value five ohm, R hundred का value five point two three ohm. फिर से आर ज़ीरो का वैल्यू लगाने से और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने से three forty five point six five degree Celsius ताप का मान आ जाएगा। चलिए बच्चों, आगे चलते हैं। धातुओं के विपरीत अर्धचालकों की प्रतिरोधकता ताप में वृद्धि होने पर कम हो जाती है। हम समीकरण रो बराबर वन अपॉन सिग्मा बराबर M upon N square tau में व्युत्पन्न परिणामों के आधार पर प्रतिरोधकता की ताप निर्भरता को गुणात्मक रूप से समझ सकते हैं, जो इस प्रकार है। प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता रो बराबर one upon sigma M upon N square tau. ये सारी चीज़ आप पहले पढ़ चुके हैं। सिग्मा जहाँ पर पदार्थ की चालकता, एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, एन इलेक्ट्रॉन की संख्या, टाउ संघट्यों का औसत समय है। विद्युत रोधी पदार्थों एवं अर्धचालकों में ताप बढ़ाने से इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या में तीव्रता से वृद्धि होती है, चरघातांकी वृद्धि होती है, जिससे संबंध रो बराबर वन अपॉन सिग्मा बराबर M upon N E square tau के फलस्वरूप इनकी प्रतिरोधकता का ताप वृद्धि होने से मान घट जाता है। तो जैसे ही हम ताप को बढ़ाएँगे, फ्री इलेक्ट्रॉनों की संख्या में, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या में तीव्रता से चरघातांकी वृद्धि होगी, जिससे रो और एन में जो व्युत्क्रम रिलेशन है, इसके अनुसार जैसे ताप बढ़ाएँगे मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ेगी, और जैसे ही मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ेगी तो प्रतिरोधकता घट जाएगी। तथापि ताप बढ़ाने से संघट्टों का औसत समय घटने से प्रतिरोधकता थोड़ी बढ़ती भी है, परंतु यह उपेक्षणीय है। अतः ताप बढ़ाने से अंतिम रूप से अर्धचालकों तथा विद्युत रोधी पदार्थों की प्रतिरोधकता घट जाती है। अभी हम विद्युत ऊर्जा तथा विद्युत शक्ति के बारे में पढ़ेंगे। चालक ए बी के सिरों के बीच विभवांतर V बराबर V A minus V B. A बिंदु पर विभव बड़ा है, V बिंदु पर विभव छोटा है, तो V A minus V B zero से बड़ा होगा।
अब मान लीजिए किसी चालक में धारा आई ए से बी की ओर चलती है, तब डेल्टा टी समय अंतराल में आवेश की मात्रा डेल्टा क्यू बराबर आई इंटू डेल्टा टी होगा। इससे स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन इस प्रकार निकाला जा सकता है। डेल्टा यू पोटेंशियल स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन बराबर अंतिम स्थितिज ऊर्जा माइनस प्रारंभिक स्थितिज ऊर्जा। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं। आप सभी जानते हैं W बराबर क्यू बी रिलेशन आपने पढ़ा होगा। यहाँ से दिखाया जा सकता है स्थितिज ऊर्जा U बराबर डेल्टा क्यू इंटू we. तो ए बिंदु पर स्थित ऊर्जा होगी delta Q into V A, B बिंदु पर स्थित ऊर्जा होगी delta Q into V B. तो स्थितिज ऊर्जा में जो परिवर्तन होगा, अंतिम स्थिति ऊर्जा माइनस प्रारंभिक स्थिति ऊर्जा बराबर delta Q V B minus delta Q V A. Delta Q यहाँ से उभयनिष्ठ ले लिया तो ये हो जाएगा delta Q V B minus V A बराबर minus delta Q into V. Minus यहाँ पर क्यों आया? क्योंकि ए बिंदु पर विभव ज़्यादा है, बी बिंदु पर विभव कम है। डेल्टा क्यू बराबर हो जाएगा आई इंटू डेल्टा टी, तो डेल्टा यू पोटेंशियल बराबर हो जाएगा minus I B delta T, क्योंकि ये माइनस है तो ये जीरो से छोटा होगा। अब ऊर्जा के संरक्षण से यह परिणाम निकलता है कि delta K plus delta U potential बराबर जीरो, इसलिए दिखाया जा सकता है डेल्टा के बराबर माइनस डेल्टा यू पोटेंशियल, इसलिए डेल्टा के बराबर लिखा जा सकता है आई वी डेल्टा टी, क्योंकि अभी आपने देखा था ये यहाँ पर माइनस का साइन है और डेल्टा के पोटेंशियल अभी आपने निकाला था minus I V delta T, तो इससे ये प्लस बन जाएगा, तो डेल्टा के बराबर हो जाएगा आई बी डेल्टा टी बराबर डेल्टा डब्ल्यू। अतः चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से अगर आवेश मुक्त रूप से गतिमान रहते हैं तो उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। हम यह सामान्य तौर पर जानते हैं कि आवेश त्वरित गति से गमन नहीं करते, बल्कि अपरिवर्ती अपवाह वेग से चलते हैं। यह पारगमन की अवधि में आयनों तथा परमाणुओं से संघट्ट के कारण होता है। संघट्टों के समय आवेशों द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा परमाणुओं के साथ आपस में बांट ली जाती है। परमाणु ज़्यादा प्रबल रूप से कंपन करते हैं, अर्थात चालक गर्म हो जाते हैं।
अभी हम विद्युत शक्ति को समझते हैं। विद्युत शक्ति P बराबर डेल्टा W भागित डेल्टा T। डेल्टा W का जो मान हमने कैलकुलेट किया था वो कितना था? V I delta T। इसको डेल्टा टी से भाग दे दिया तो ये आ जाएगा वी आई। अब ओम के नियम से V बराबर I R लगाया जा सकता है तो P बराबर आ जाएगा आई स्क्वायर आर. फिर हम I की जगह पे V अपॉन आर लगा सकते हैं ओम के नियम से, तो ये आ जाएगा V स्क्वायर भागित आर। इस प्रकार एक वास्तविक चालक में समय अंतराल डेल्टा टी में ऊष्मा के रूप में क्षयित ऊर्जा का परिमाण डेल्टा डब्ल्यू बराबर आई बी डेल्टा टी होगा। प्रत्येकांक समय में क्षय हुई ऊर्जा क्षय शक्ति के बराबर है, P बराबर delta W by delta T। और हम प्राप्त कर सकते हैं P is equal to V I. Ohm के नियम से V बराबर I R का उपयोग करने पर हम पाते हैं P is equal to I square R बराबर we square भागित आर. यह वही शक्ति है जो उदाहरण के लिए किसी तापदीप्त विद्युत लैंप की कुंडली को प्रदीप्त करती है, जिसके कारण वह ऊष्मा तथा प्रकाश को विकिरण करता है। अभी हम यहाँ पर यह समझने का प्रयास करेंगे कि प्रतिरोध आर में जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही है उसकी क्षयपूर्ति कहाँ से होती है। तो तार के प्रतिरोध में जो ऊष्मा उत्पन्न होती है उसकी आपूर्ति कहाँ से होती होगी? यह आपूर्ति परिपथ में जुड़े हुए सेल की रासायनिक ऊर्जा से ही हो पाती है, जिससे परिपथ में धारा का प्रवाह निरंतर बना रहे। अभी हमने सीखा P बराबर आई स्क्वायर आर बराबर we square by are. इस समीकरण का विद्युत शक्ति संचरण में महत्वपूर्ण अनुप्रयोग है। विद्युत शक्ति का संचरण पावर स्टेशन से घरों तथा कारखानों में संचरण केबल द्वारा किया जाता है, जो कि सैकड़ों मील दूर हो सकते हैं। हम पावर स्टेशनों से घरों तथा कारखानों से जोड़ने वाले संचरण केबल में शक्ति क्षय को न्यूनतम करने के लिए क्या करेंगे? इसके लिए एक युक्ति लेते हैं, जिसमें आरसी प्रतिरोध वाले संचरण केबल से होकर शक्ति पी को पहुंचाना है, जिसे क्षयित होना है। यदि आर के सिरों के बीच वोल्टता V है और उसमें आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो P बराबर वी आई लिखा जा सकता है। पावर स्टेशन से युक्ति को संयोजित करने वाले संयोजी तारों का प्रतिरोध परिमित है और यह मान लिया आरसी है। संयोजक तारों में ऊर्जा क्षय पीसी जो कि व्यर्थ व्यय होता है, उसको दिखाया जा सकता है पीसी बराबर आई स्क्वायर आर सी। यहाँ से आई बराबर पी अपॉन वी आ जाएगा तो हम लिख सकते हैं पीसी बराबर P square by V square R C. इस प्रकार आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि किसी भी संयोजक तार में जो ऊर्जा का क्षय हो रहा है वो वी स्क्वायर विभवांतर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, विभवांतर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, व्युत्क्रमानुपाती है। तो इसलिए हम उच्च वोल्टता पर धारा को भेजने से विद्युत शक्ति का जो क्षय है उसको कम कर सकते हैं। अतः शक्ति P की किसी युक्ति को संचालित करने के लिए संयोजक तार में शक्ति अपव्यय वी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ आप देख पा रहे हैं पी सी वी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती है। पावर स्टेशन से आने वाले संचरण केबल सैकड़ों मील लंबे होते हैं तथा उनका प्रतिरोध आरसी बहुत अधिक होता है। संचरण में होने वाले शक्ति क्षय पीसी को कम करने के लिए इन विद्युतवाही तारों में उच्च वोल्टता वी पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। यही कारण है कि इन शक्ति संचरण लाइनों पर उच्च वोल्टता के खतरे का चिन्ह बना होता है, जो कि आबादी वाले क्षेत्र से दूर जाने पर एक सामान्य दृश्य होता है। इतनी उच्च वोल्टता पर विद्युत का प्रयोग कदापि सुरक्षित नहीं है। आपने अपने आसपास ट्रांसफार्मर देखा ही होगा। इस वोल्टता को कम करने के लिए अपचायी ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। अब हम प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम संयोजन को पढ़ेंगे। प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम में जोड़ने पर प्रत्येक प्रतिरोध में से प्रवाहित धारा समान होगी तथा प्रत्येक प्रतिरोध के मध्य विभवांतर अलग-अलग होगा। प्रतिरोध R1 के मध्य विभवांतर V1 बराबर IR1 तथा प्रतिरोध R2 के मध्य विभवांतर V2 बराबर IR2।
संयोजन के मध्य विभवांतर V बराबर V1 plus V two, V one I R one होगा, V two I R two होगा। आई यहाँ पर उभयनिष्ठ ले लिया। यदि संयोजन का तुल्य प्रतिरोध आर ई क्यू मान लिया जाए तो लिखा जा सकता है आर ई क्यू बराबर वी अपॉन आई बराबर R one plus R two. अतः दो प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध आर इक्विवेलेंट बराबर R one plus R two होगा। इसी प्रकार एन प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम में जुड़ो होने पर प्रतिरोध आर ई क्यू बराबर आर वन धन are to धन आर थ्री धन आर एन होगा। अब बच्चों, हम इस पे आधारित एक प्रश्न को हल करने का प्रयास करेंगे। मान लीजिए चार ओम प्रतिरोध के तीन चालक हैं जो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो इनका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? तो हमें पता ही है श्रेणी क्रम के लिए क्या फॉर्मूला होता है, आर ई क्यू बराबर R one plus R two plus R three. तीनों जो प्रतिरोध हैं उनका प्रतिरोध फोर ओम है, समान है, तो four ohm plus four ohm plus four ohm, तो इस प्रकार जो तुल्य प्रतिरोध होगा वो ट्वेल्व ओम हो जाएगा। अभी हम पार्श्व संयोजन के बारे में पढ़ेंगे, प्रतिरोधकों का पार्श्व संयोजन। पार्श्व संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध के अंत बिंदुओं पर विभवांतर समान तथा प्रत्येक प्रतिरोध में प्रवाहित धारा असमान होती है। ये प्रतिरोध आर वन है, ये प्रतिरोध are to है, दोनों में धारा अलग-अलग है, लेकिन दोनों का अंत बिंदु समान होने से विभवांतर समान होगा। अब हम इसको गणितीय रूप से पढ़ेंगे। कुल प्रभावित धारा आई बराबर I one plus I two. पहले प्रतिरोध में प्रवाहित धारा I one कितना हो जाएगा, V upon are one. दूसरे प्रतिरोध में प्रवाहित धारा कितना हो जाएगा, V upon are to. इन दोनों को जोड़ दिया जाए और वी को उभयनिष्ठ ले लिया जाए तो आई बराबर दिखाया जा सकता है V one by R one plus one by R two. संयोजन के लिए तुल्य प्रतिरोध आर इक्विवेलेंट है तो ओम के नियम से दिखाया जा सकता है I बराबर V upon R E Q. अतः दोनों समीकरणों की तुलना करने पर हम प्राप्त कर सकते हैं वन अपॉन आर ई क्यू बराबर one upon R one plus one upon R two. इसी प्रकार एन प्रतिरोधों के पार्श्व क्रम में जुड़े होने पर प्राप्त किया जा सकता है one upon R E Q बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three and one by R N. आइए अब हम इस पर आधारित एक प्रश्न को हल करने का प्रयास करेंगे। प्रश्न इस प्रकार है, यदि छह ओम प्रतिरोध के तीन चालक पार्श्व क्रम में संयोजित हैं तो उनका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? आइए अब हम पार्श्व क्रम पर आधारित एक प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है, यदि सिक्स ओम प्रतिरोध के तीन चालक पार्श्व क्रम में संयोजित हैं तो उनका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? तो हम ये वाला सूत्र लगाएंगे, one upon R E Q बराबर वन अपॉन आर वन धन वन अपॉन आर टू धन one upon R three. R one, R two, R three जो तीनों प्रतिरोध हैं उनका मान समान है जो कि सिक्स ओम है। तो आगे इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन सिक्स धन वन अपॉन सिक्स धन वन अपॉन सिक्स बराबर हाफ। तो इस प्रकार यहाँ से प्राप्त किया जा सकता है तुल्य प्रतिरोध आर ई क्यू बराबर दो ओम। अभी हम आगे पढ़ते हैं, सेल के दो इलेक्ट्रोड होते हैं जो विद्युत अपघटनी विलयन में डूबे रहते हैं। विलयन में डूबे इलेक्ट्रोड विद्युत अपघट के साथ आवेशों का आदान प्रदान करते हैं। इसके फलस्वरूप धनात्मक इलेक्ट्रोड के ठीक पास विद्युत अपघटनी विलयन के किसी बिंदु ए पर तथा स्वयं इस इलेक्ट्रोड के बीच एक विभवांतर वी धन होता है। इसी प्रकार ऋणात्मक इलेक्ट्रोड अपने ठीक पास के किसी बिंदु बी के सापेक्ष एक ऋणात्मक विभव माइनस वी माइनस होता है। जब सेल में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है तब पूरे अपघटनी विलयन का विभव समान होता है। इस अंतर को सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं, जिससे कि P तथा N के मध्य विभवांतर V धन ऋण ऋण वी ऋण बराबर वी धन धन वी ऋण रहता है। इस अंतर को सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं और इसे एप्सिलॉन से निर्दिष्ट करते हैं। इस प्रकार विद्युत वाहक बल को लिखा जा सकता है एप्सिलॉन बराबर वी धनात्मक प्लस वी ऋणात्मक, जो कि शून्य से बड़ा होगा। यहाँ एप्सिलॉन वास्तव में एक विभवांतर है, कोई बल नहीं। इसके नाम के लिए विद्युत वाहक बल का उपयोग ऐतिहासिक कारणों से करते हैं और यह नाम उस समय दिया गया था जब यह परिघटना पूरी तरह समझी नहीं गई थी। जिस विद्युत अपघट से होकर यह धारा प्रवाहित होती है, उसका एक परिमित प्रतिरोध आर होता है, जिसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। जब बाह्य प्रतिरोध आर को अनंत लिया जाए तो लिखा जा सकता है विद्युत धारा I बराबर V अपॉन are बराबर ज़ीरो, जहाँ V बिंदु P तथा N के मध्य विभवांतर है। अब V बराबर लिखा जा सकता है V बराबर P तथा A के मध्य विभवांतर प्लस A तथा B के मध्य विभवांतर प्लस V तथा N के मध्य विभवांतर बराबर एप्सिलॉन। अतः विद्युत वाहक बल एप्सिलॉन एक खुले परिपथ में, अर्थात जब सेल से होकर कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, धनात्मक तथा ऋणात्मक इलेक्ट्रोड के मध्य विभवांतर होता है। यदि प्रतिरोध आर परिमित है तो धारा आई शून्य नहीं होगी। उस स्थिति में P तथा N के मध्य विभवांतर V बराबर V धनात्मक प्लस V ऋणात्मक माइनस I R बराबर एप्सिलॉन माइनस I R, जहाँ पर एप्सिलॉन सेल का विद्युत वाहक बल है। A तथा B के मध्य विभवांतर के लिए व्यंजक I R में ऋणात्मक चिन्ह पर ध्यान दीजिए। यह इसलिए है कि विद्युत अपघट्य में धारा आई बी से ए की ओर प्रवाहित होती है। हमने यह भी अवलोकन किया है कि जब आर से होकर विभवांतर V है तो ओम के नियम से V बराबर I R. तो हम आगे दिखा सकते हैं I R बराबर एप्सिलॉन माइनस I R अथवा आई बराबर एप्सिलॉन भागित आर प्लस आर.
प्रतिरोध R बराबर ज़ीरो पर सेल में अधिकतम धारा प्रवाहित होगी, अतः लिखा जा सकता है I अधिकतम बराबर एप्सिलॉन अपॉन आर. अब हम सेल के आंतरिक प्रतिरोध के बारे में जानेंगे। जब किसी सेल में कोई धारा प्रवाहित करते हैं तो सेल के अंदर विद्युत अपघट्य का एक परिमित अवरोध ही सेल का आंतरिक प्रतिरोध होता है। आइए अब हम एक प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है, कोई सेल जिसका ईएमएफ ई तथा आंतरिक प्रतिरोध आर है, किसी बाह्य प्रतिरोध आर के सिरों से जुड़ा है, आर के सिरों के बीच विभवांतर में परिवर्तन तथा आर के बीच ग्राफ खींचिए। अभी ग्राफ बनाने के लिए हम गणितीय रूप में इसको इस प्रकार समझते हैं। V बराबर I R बराबर epsilon upon R plus R into R बराबर epsilon upon one plus R by R. जब प्रतिरोध आर बराबर ज़ीरो है, ये जो बाह्य प्रतिरोध है, तब V बराबर ज़ीरो मिलेगा। जब आर बराबर आर है तो V बराबर एप्सिलॉन बाई टू प्राप्त होगा। जब बाह्य प्रतिरोध आर अनंत है तो V और एप्सिलॉन दोनों बराबर हो जाएँगे। तो इस गणित के आधार पर हम एक ग्राफ बना सकते हैं जो इस प्रकार होगा। वाई एक्सिस पर विभवांतर लिया गया है, एक्स एक्सिस पर प्रतिरोध लिया गया है, तो इस प्रकार का ग्राफ हमें प्राप्त होगा। किसी सेल के विद्युत वाहक बल तथा विभवांतर में क्या अंतर होता है, आप अब ये जान गए होंगे। किसी चालक का ताप बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ जाता है तथा ताप घटाने से यह घट जाता है। तो क्या कोई ऐसा न्यूनतम ताप होगा जिस पर प्रतिरोध शून्य हो जाएगा? क्या वह ताप धनात्मक होगा या ऋणात्मक? आप ये जानकारी जुटाने का प्रयास करेंगे। ऐसे पदार्थ को अतिचालक कहा जाता है। किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध किन कारकों से प्रभावित होता है, इसका आप उत्तर जानने की कोशिश करेंगे। इन सभी पर हम आगे के कार्यक्रमों में चर्चा करेंगे। तब तक आप सभी इन प्रश्नों का उत्तर स्वयं ढूँढने का प्रयास जारी रखेंगे तथा अपनी पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों को हल करने का अभ्यास करते रहेंगे। आप सभी दर्शकों का पाठ्य चर्चा में ध्यान देने हेतु बहुत बहुत धन्यवाद।